भक्त चरण दास भकचोंहर थोड़े हैं, वो महाभकचोंहर हैं। Congress जो है ना, उसका भी आंतरिक गठबंधन BJP से हो चुका है। गंगाधर ही शक्तिमान है, मतलब कांग्रेस ही BJP है, BJP ही Congress है। हमारे नेता आ चुके हैं, Bihar में बौखलाहट सब विपक्षी में मच चुकी है। नीतीश जी को नींद नहीं आ रहा है, Congress वाले बेचैन बैठे हुए हैं, BJP के सुशील मोदी का पैखाना नहीं उतर रहा है। पंद्रह साल में लालू जी क्या किए, Congress कन्हैया कुमार को उसी से पता चल जाना चाहिए था कि लालू जी का पार्टी दफ्तर में हमारे वो पैर छू रहे थे, तो उससे बढ़ के क्या, तो अगर लालू जी कुछ नहीं किए होते तो वो क्यों उनका लालू जी का पैर छू रहे थे। लालू मतलब Bihar और Bihar मतलब लालू, यही है Bihar की पहचान। आप Bihar से बाहर कहीं भी निकलिए तो Bihar का, Bihar को मात्र लालू जी के नाम से जाना जाता है और किसी के नाम से आज के डेट में नहीं जाना जाता है। जदयू में डूब जाए Congress जाके, काहे बैठा हुआ है, जाके जदयू के साथ गठबंधन कर ले, BJP जदयू Congress तीनों गठबंधन कर ले, तीनों मिलकर सरकार बना ले। नीतीश जी तो अभी चारों को एमएलसी विधायक न लेके भागे हैं, कुछ दिन रुक जाएंगे, अगर नहीं करेंगे तो आधा RJD में चला जाएगा, आधा जदयू में चला जाएगा। अब, अब, अब BJP Congress यहाँ विलुप्त हो जाएगा, अब यहाँ नाम लेने वाला कोई Congress का नहीं बचेगा। और वहाँ उत्तर प्रदेश में भी Priyanka Gandhi को कितनों योगी जी हाईलाइट करवा दें, कुछ नहीं होने जा रहा। वहाँ भी अखिलेश जी का गवर्नमेंट पूर्ण रूप से आ चुका है।
महागठबंधन में अभी कुछ ठीक नहीं चल रहा है। भक्त चरण दास ने कहा कि राष्ट्रीय जनता दल से हमारा गठबंधन टूट चुका है और आने वाले लोकसभा चुनाव में हम अकेले लड़ेंगे। ये सवाल जब पूछा गया लालू प्रसाद यादव से तो उन्होंने कहा कि ये सवाल ये किसने बोला है, तो पत्रकारों ने बोला कि भक्त चरण दास ने बोला है। तो उन्होंने कहा कि भक्त चरण दास को कुछ पता है, वो तो ब-, बकचोंदर है। इस पर हम बात करेंगे। RJD के युवा नेता हैं Prem Yadav. प्रेम जी, ये तो शब्द शायद सही नहीं है।
कौन कहता
कैसे?
Bhakchonhar का Bihar के भाषा में ठेठ क्या कहा जाता है? जिसको ज्ञान नहीं है, जिसको बुद्धि नहीं है, उसको कहा जाता है। हमारे नेता आदरणीय लालू जी ने क्या कहा कि Congress को दोनों सीट हारने के लिए दे देते हैं। आओ उपचुनाव है, फरिया लीजिए। ये लोग कहते हैं कि ए, कोई कह रहा कि दलित का अपमान है, कभी कुछ कह रहा, कभी कुछ कह रहा। तो सिंधु बॉर्डर पे ए, ए, एक दलित को वो लखवीर सिंह जी का, उनको अथी काट के टांग दिया गया। तो उस समय कहाँ गए थे ये Priyanka Gandhi, राहुल गांधी, भक्त चरण दास, अजू Ranjeet Ranjan, Pappu Yadav, कौन कौन ट्वीट कर रहे हैं, दलित दलित चिल्ला रहे हैं, उस समय कहाँ जा रहे हैं? उस उस समय ये लोग कहाँ गए थे? अब आज भक्त चरण दास को भक्तचंद्र, भक्तचंद्र का अर्थ Bihar के, Bihar में रहते हैं नहीं लोग, तो बिहारी को पता होगा कि भक्तचंद्र का मतलब क्या होता है। नहीं लालू जी ने इसमें गलत क्या कहा? अब वो उनसे भी बड़ा कोई दलित नेता है भारत के धरती पर, और सामाजिक न्याय का कोई प्रमाण इस इनसे ज़्यादा कोई दे सकता है? जो दलित को उतना ऊपर उठाए हैं और दलित को मंत्री, विधायक, एमएलसी, एमपी सब बनाने का काम किए हैं।
कई ट्वीट आ रहे हैं, कह रहा है कि अपमान किया गया है। Jitan Ram Manjhi ने भी कहा कि भाई ये दलितों का अपमान है, इस कदर आप बात नहीं कर सकते हैं।
Jitan Ram Manjhi जी से तो बेकार कोई नेता नहीं है Bihar. वो क्या क्या कखनी बोलेंगे कोई ठीक है। कभी नीतीश जी को गरियाते हैं, कभी लालू जी को कुछ बोलेंगे, कभी BJP को बोलेंगे। और वो तो सभे के घर के चौखट पे जाके माथा टेक टेक चुके हैं। तो वो, वो, वो कोई नेता है? वो तो अपना एगो बेटा को मंत्री और एमएलसी बनाने के लिए कभी इधर आते हैं एमएलसी बनाने के लिए, कभी उधर जाते हैं मंत्री बनाने के लिए, बस उनका वही काम ही है। उसके सिवा Jitan Ram Manjhi जी का अपना क्या वजूद है Bihar में? वो क्या दलित का नेता है, कितना दलित का वोट है जो उनको नहीं पता। इतना ही पावर है दलित के वोट पे है उनको यकीन कि दलित के हम नेता हैं तो लड़ लें Bihar में अकेले आके, कहा गठबंधन के लिए चलते हैं सब लोग। तो Jitan Ram Manjhi जी का कोई इस सब स्टेटमेंट से कुछ फर्क नहीं पड़ता, चाहे किसी भी नेता का कोई फर्क नहीं पड़ता। दलित भी जानता है कि हमारे नेता आदरणीय Lalu Yadav हैं।
नहीं, ये इस प्रकार आप लोग गठबंधन में ही हैं, एक तरह से कहा गया कि भाई मित्रता वाला जो है लड़ाई चल रही है उपचुनाव में, और आप लोग कह रहे हैं कि हम हारने के लिए दे दें, तो Congress का भी अंतर तो वहाँ कुशेश्वर स्थान में ज़्यादा का रहा नहीं, आठ हज़ार का ही अंतर रहा।
देखिए, Congress जो है ना, उसका भी आंतरिक गठबंधन BJP से हो चुका है Congress का। कांग नहीं तो कैसे आरोप लगाएंगे उनको?
यही आरोप वो उन आप पर लगा रहे हैं।
Congress को आप उत्तर प्रदेश में ही उठा लीजिए, अखिलेश जी मुख्य विपक्षी दल वहाँ पे है समाजवादी पार्टी। समाजवादी पार्टी को छोड़कर वहाँ Priyanka Gandhi जी को जनसभा करने का आदेश मिलता है, मीडिया हाईलाइट्स मिलते हैं, सारे चीज़ों में छूट मिलती है। और अखिलेश जी का इतना किया हुआ काम, चाहे जो भी दौड़ा होता है उसको मीडिया वो बैक कर देती है। आप यहाँ लखीमपुर का एक घटना ले लीजिए, तो लखीमपुर सारे नेता गए, सारे लोग आंदोलन किए, लेकिन वहाँ हीरो किसको बनाया जा रहा था? Priyanka Gandhi को। क्यों बनाया जा रहा था? वही Congress से है। तो Congress और BJP दोनों एक सिक्का के दो एक, एक सिक्का के ही दो पहलू हैं। गंगाधर ही शक्तिमान है, मतलब Congress ही BJP है, BJP ही Congress है, ये प्रमाण हो चुका है जनता के सामने। और वहाँ उत्तर प्रदेश में भी Priyanka Gandhi को कितनों योगी जी हाईलाइट करवा दें, कुछ नहीं होने जा रहा। वहाँ भी अखिलेश जी का गवर्नमेंट पूर्ण रूप से आ चुका है।
अच्छा, एक चीज़ ये बताइए कि Congress जो चुनाव लड़ रहा है उसमें Pappu Yadav भी अब शामिल हो गए हैं और उनको भी मिला है कि भाई आपको जिताना है, मदद मांगा गया है, तो ये चुनाव जो Congress लड़ी उससे किसको फायदा है? उसको फायदा BJP को है या RJD को है या Congress को है?
कोई लड़े कोई फायदा हो, हम लोग दोनों सीट दो नवंबर को दोनों सीट माननीय नेता हमारे तेजस्वी जी के नेतृत्व में जीतने जा रहे हैं और उन्होंने खुद को साबित कर दिया है। इसीलिए हमको Pappu Yadav जाएं, सोनिया गांधी जाएं, राहुल गांधी जाएं, किसी से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। आप Pappu Yadav जी को कितना वोट है Bihar में, वो Bihar के चुनाव में, विधानसभा चुनाव में उनको दिख चुका है, बताने की जरूरत जनता को नहीं है। आप Pappu Yadav तो कभी नीतीश वंदना करते हैं, कभी Congress का वंदना करते हैं, कभी BJP का वंदना, उनका स्टैंड तो खुद क्लियर नहीं कि कहाँ रहेंगे, तो वो दूसरा का क्या क्या, क्या करेंगे।
पढ़े लिखे लठमार हैं आप लोग, कन्हैया कुमार बोल रहे हैं।
कन्हैया कुमार, कन्हैया कन्हैया कुमार तो इतना कम उम्र में राजनीति में सीपीआई सीपीएम जो उनको इज्जत दिया, उस सबको धो पीट के बैठ के Congress में चले गए। और उनका एक दो दिन पहले का स्टेटमेंट आया था कि पंद्रह साल में लालू जी ने क्या किया, इस स्टेटमेंट को सुने थे हम। तो पंद्रह साल में लालू जी क्या किए, Congress कन्हैया कुमार को उसी से पता चल जाना चाहिए था कि लालू जी का पार्टी दफ्तर में हमारे वो पैर छू रहे थे, तो उससे बढ़ के क्या, तो अगर लालू जी कुछ नहीं किए होते तो वो क्यों उनका लालू जी का पैर छू रहे थे। तो Bihar की जनता को बताने का जरूरत नहीं है कि लालू जी क्या हैं। लालू लालू मतलब Bihar और Bihar मतलब लालू, यही है Bihar की पहचान। आप Bihar से बाहर कहीं भी निकलिए तो Bihar का, Bihar को मात्र लालू जी के नाम से जाना जाता है और किसी के नाम से आज के डेट में नहीं जाना जाता है।
Congress के जो पूर्व अध्यक्ष हैं अनिल शर्मा, उनका कहना है कि RJD से ज़्यादा सेकुलर तो नीतीश कुमार की पार्टी जदयू है।
जदयू में डूब जाए Congress जाके, काहे बैठा हुआ है, जाके जदयू के साथ गठबंधन कर ले, BJP जदयू Congress तीनों गठबंधन कर ले, तीनों मिलकर सरकार बना ले। नीतीश जी तो अभी चारों को एमएलसी विधायक न लेके भागे हैं, कुछ दिन रुक जाएंगे, अगर नहीं करेंगे तो आधा RJD में चला जाएगा, आधा जदयू में चला जाएगा। अब, अब, अब BJP Congress यहाँ विलुप्त हो जाएगा, अब यहाँ नाम लेने वाला कोई Congress का नहीं बचेगा। और ये सब स्टेटमेंट दे के जद RJD पे कुछ नहीं बिगड़ने वाला है। RJD अपना सक्षम है, अकेले लड़के Bihar में चुनाव में माननीय तेजस्वी जी को मुख्यमंत्री बनाने में, बाकी हमको, बाकी हम लोगों को किसी गठबंधन का जरूरत नहीं है। और हमारे नेता आ चुके हैं, Bihar में बौखलाहट सब विपक्षी में मच चुकी है, नीतीश जी को नींद नहीं आ रहा है, Congress वाले बेचैन बैठे हुए हैं, BJP के सुशील मोदी का पैखाना नहीं उतर रहा है, तो इससे कुछ नहीं होना जाना है। हमारे नेता आ चुके हैं, माननीय तेजस्वी जी दो नवंबर के बाद कभी भी मुख्यमंत्री का शपथ ले सकते हैं।
Prem Yadav हैं, राष्ट्रीय जनता दल के युवा नेता हैं। वीडियो कैसा लगा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पेज को लाइक कर लीजिए। चलते हैं, जय हिंद, जय भारत।